तीज त्यौहार का समय चल रहा है, ऐसे में आए दिन हम सभी के घर में कुछ न कुछ तो मीठा बनता ही रहता है। राखी भी आने वाली है, जन्माष्टमी भी आने वाली है। जब मन हो तब आपको मीठा खाने का तो आप इस तरह से पेड़ा ज़रूर बना करके देखिएगा। एक ऐसी छोटी सी टिप्स मैं इसमें दूंगी कि आपका भी पेड़ा का कलर जो है ना बिल्कुल मार्केट जैसा हो जाएगा, वो भी बिना मिलावट का ही इस पेड़ा को बनाकर तैयार करेंगे। तो आप लोग दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों को मेरी आज की recipe तो ज़रूर ही पसंद आने वाली है। तो चलिए आज की इस मज़ेदार सी recipe को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to anshu ka pakwan। इसके लिए एक पैन में हमें आधा छोटे चम्मच पानी डाल लेना है और यहाँ पे हमें डाल लेना है तो दूध। तो मैं यहाँ पे दूध मलाई के साथ ही ले रही हूँ, मलाई हमें निकाल कर नहीं लेना है अगर उबला हुआ दूध है तो। तो दो लीटर मैं यहाँ पे दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ, पर आपके यहाँ जो भी दूध होगा ना, जैसे कि गाय का या फिर भैंस का जो भी दूध आता होगा, उस उस दूध से भी आप इस पेड़ा को बना करके तैयार कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो फुल क्रीम दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फुल क्रीम दूध अगर हो तो अति उत्तम, मतलब और भी ज़्यादा अच्छी तरह से आप पेड़ा बनाकर तैयार कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप गाय का दूध ले लें या फिर भैंस का, कोई सा भी दूध चलेगा। हाई फ्लेम पे हमें यहाँ पे दूध को गर्म होने देना है। अब आप लोगों को मैं एक बात बता देती हूँ दोस्तों कि आप लोगों को तो पता ही होगा कि पेड़ा बनाते समय थोड़ा तो समय लग ही जाता है, मतलब कि दूध को जब हम गाढ़ा करते हैं तो उसमें समय तो लगता है। तकरीबन आपको दूध को गाढ़ा करने में पच्चीस से तीस मिनट तो लग ही जाएंगे। बहुत सारे लोग जब अपनी वीडियो डालते हैं ना तो वो कहते हैं कि पंद्रह मिनट में ही दूध गाढ़ा हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, बीस से तीस मिनट तो लग ही जाते हैं दूध को गाढ़ा करने में। इतने में आप दूध को गाढ़ा होने के लिए गैस पे रख दें और थोड़ी थोड़ी देर पे लेडल को हिलाते रहें। इतने में आप दूसरा काम भी कर सकते हैं। तो मैं तो सेम प्रोसेस ही की हूँ, मतलब कि मैं दूध को रख दी थी गाढ़ा होने और थोड़ी थोड़ी देर पे मैं इसे बस मिक्स करने के लिए आ गई हूँ और फिर इतने में मैं दूसरा काम भी निपटा रही थी साथ ही साथ। तो चलिए मीडियम हाई फ्लेम पे ये प्रोसेस हमें करना है ताकि दूध हमारा जल्दी से गाढ़ा हो जाए। कोई मिलावट वगैरह नहीं करेंगे, ना तो मिल्क पाउडर डालेंगे ना तो गेहूं का आटा डालेंगे। जैसे ही दूध आपका गाढ़ा होकर आधा हो जाए ना तो इसमें हमें डाल लेना है चीनी। तो आप अपने मीठा जैसा भी पसंद करते होंगे उस अकॉर्डिंग चीनी ऐड कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे चार से पाँच चम्मच चीनी का इस्तेमाल की हूँ। अगर आपको थोड़ा सा मीठा ज़्यादा पसंद हो तो आप एक से दो चम्मच चीनी और इस्तेमाल कर सकते हैं, पर इतने के मीठा ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो आप दो लीटर दूध में चार से पाँच चम्मच ही चीनी का इस्तेमाल कीजिएगा, इससे ज़्यादा चीनी लेने की हमें कोई आवश्यकता नहीं है।
और मीडियम फ्लेम पे ये प्रोसेस हमें करते रहना है, थोड़ी थोड़ी देर पे लडल को हिलाते रहना है, बस दूध जो है ना हमारा तले से चिपके नहीं। देखिए कुछ इस तरह से दूध जब गाढ़ा हो जाएगा तो हम इसकी कंसिस्टेंसी आपको आगे दिखा रहे हैं। देखिए, देख रहे हैं थोड़े थोड़े से बबल्स उठेंगे और थोड़े थोड़े इसके छींटे भी उड़ सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसे आप लो कर लीजिएगा गैस के फ्लेम को और फिर आप लडल को मिक्स करते रहिएगा इस तरह से दूध में। बस इस तरह से आपको बना लेना है इसका मावा। देखिए कुछ इस तरह से दूध जब आपका गाढ़ा हो जाएगा ना तो इसकी कंसिस्टेंसी दूध की हमें मतलब इतनी ही रखनी है, मतलब ये मावे की कंसिस्टेंसी जो है ना, अब इससे ज़्यादा आप मत पकाइएगा। अब मार्केट जैसा कलरफुल आपका पेड़ा बने, मतलब देखने में बिल्कुल डार्क गोल्डन हो, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसे किसी भी बाउल में निकाल दीजिए और इसे कवर करके आप आधे से एक घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ दीजिएगा। इतने में ये ठंडा भी हो जाएगा और थोड़ा सा जम भी जाता है और ये बिल्कुल ही अच्छी तरह से कलर भी इसका आ जाता है। तो चलिए मैं इसे आधे से एक घंटे के लिए इस तरह से एक प्लेट में निकाल कर कवर करके रख दी थी। अब आप इसका कलर देखिए, इस मावा का देख रहे हैं ना, बिल्कुल गोल्डन कलर का हो चुका है ना, और ये जम भी चुका है, मतलब कि ये बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है peda बनाने के लिए। देखिए ये डो बिल्कुल आसानी से आप इससे अब peda बना सकते हैं, ज़्यादा गीला भी नहीं है। बस मेरी एक राय ज़रूर मानिएगा दोस्तों, peda को जब भी बनाइएगा तो कोई मिलावट मत कीजिएगा, बिल्कुल नेचुरल तरीके से सिर्फ दूध से ही इस peda को बना करके तैयार करिएगा। जितना ये खाने में टेस्टी लगता है ना, बनाना भी इसे उतना ही आसान है। हाथ में थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा और छोटे-छोटे से पोर्शन लेने हैं और थंब की मदद से इस तरह से प्रेस दे देना है। देखिए, देख रहे हैं, बस। तो इस तरह से आप भी अपने घर में peda बना करके तैयार कर सकते हैं। रक्षाबंधन पे बनाइए या फिर आप जन्माष्टमी में बनाइए। तो चलिए मैं पहले यहाँ पे सारे peda को बना करके तैयार कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि दो लीटर दूध में आप कितने peda बना करके तैयार कर सकते हैं अगर बिल्कुल इस साइज़ का आप बनाएंगे तो। तो चलिए इस तरह से मैं सारे peda को बना करके तैयार कर ली हूँ। तकरीबन 18 से 19 peda बनकर तैयार हो जाता है दो लीटर दूध में अगर इस साइज़ का बनाएंगे तो। तो इसमें से दो तीन peda मेरी बेटी खाली बनाते बनाते समय ही, इसीलिए दो तीन peda हमारा ये कम पड़ गया था, पर कोई बात नहीं है। देखिए आप लोग भी अपने घर में इस आसान तरीके से peda को बनाकर ज़रूर तैयार कीजिएगा। अगर मेरी आज की recipe आप सभी को अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके भी बताइएगा और इस recipe को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।